ओके, अब इस लेक्चर में हमें बात करनी है Income Tax Law की। प्लीज अंडरस्टैंड, आप कभी भी कोई भी लॉ जब पढ़ते हो तो आप लॉ पढ़ते हो, एक एक्ट नहीं पढ़ते। And law is a comprehensive term than the act. Law includes act. तो Income Tax Law आपको स्टडी करना होता है which includes Income tax Act 1961। तो मैक्सिमम प्रोविजन जो होती है वो 1961 के एक्ट से बिलोंग करती है। फिर आपको इनकम टैक्स रूल्स पढ़ने होते हैं। अगर आपने सैलरी चैप्टर वगैरह पढ़ा होगा तो वहां पे अपने वैल्यूएशन रूल पढ़े होंगे परक्यूजिट्स के। वो वैल्यूएशन रूल जो होते हैं वो इनकम टैक्स रूल से बनते हैं। आपको एनुअल फाइनेंस एक्ट पढ़ना पड़ता है, मतलब बजट का आपको नॉलेज होना चाहिए, क्योंकि टैक्स रेट जो होते हैं वो बजट से आते हैं। अब 2023 में जो भी एग्जाम्स होने वाले हैं या इस पर्टिकुलर फाइनेंशियल ईयर को आपका जो एक्ट एप्लीकेबल है फाइनेंस एक्ट, वो फाइनेंस एक्ट 2022 होता है। अगर आप नवंबर 22 या 22 के कोई भी एग्जाम दे रहे हो तो आपका फाइनेंस एक्ट 2021 होता है। टेंशन लेने की बात नहीं है, क्योंकि 21 में जो एक, जो फाइनेंस एक्ट 2021 में टैक्स रेट थे वही टैक्स रेट 2022 के फाइनेंस एक्ट से हिसाब से चलते हैं। मतलब लास्ट ईयर का और करंट ईयर का टैक्स के रेट जो रहेंगे वो सेम ही रहेंगे। फिर गवर्नमेंट कभी-कभी इमीडिएट बेसिस पे उनको कोई चीज इंडस्ट्री में चेंज करनी होती है, ओवर the night कोई चीज चेंज करनी है तो उनको नोटिफिकेशन लाना पड़ता है। अब नो-, नोटिफिकेशन का क्या होता है, आपने राजा महाराजाओं का कोई मूवी वगैरह देखा होगा तो आपने देखा होगा कि सेनापति वगैरह ऐसा कोई तो एक बंदा जो सीरियस टाइप का बंदा होता है, थोड़ा सीनियर अथॉरिटी होता है, वो गांव में आएगा या जहां पे वो सारी स-, उनकी प्रजा रहती है वहां पे आएगा, वो वहां पे नगाड़े बजाए जाएंगे, सारे लोग जमा होंगे। अब वो क्या करेगा सेनापति, वो जो उसके हाथ में लेटर होगा रेड कलर का, वो ओपन करेगा और रीड करेगा। अब जब वो रीड करता है तो जो प्रजा आजू बाजू में खड़ी रहती है, अगर आपने कोई ऐसा सीन देखा होगा तो डू they take lightly कि हाँ ठीक है राजा ने बोला कर लेंगे, नहीं बोला तो नहीं भी कर लेंगे तो क्या कर लेगा राजा। ऐसा था कि लोग सीरियसली लेते थे इसको, लोग इसको सीरियसली लेते थे, क्योंकि अब राजा महाराजाओं के जमाने में अगर इसको सीरियसली नहीं लोगे तो वो लोग आपके हाथ काट सकते थे, गर्दन काट सकते थे, फांसी दे सकते थे। राजाओं को क्या पावर हुआ करता था। तो इंडिया में भी क्या था ना, पावर जो था ना डिवाइडेड था, हर राजा अपने मर्जी के हिसाब से चीजें करता था। इसलिए तो लॉ लाना पड़ा कि पूरे देश में कानून कॉमन हो जाए। ओके, तो नोटिफिकेशन तभी भी यूज किया जाता था, नोटिफिकेशन अभी भी यूज किया जाता है। अभी अगर हमें सडनली, अभी कल ही अपना इनकम टैक्स का ड्यू डेट खत्म हुआ थर्टी फर्स्ट जुलाई, अगर उनको ड्यू डेट बढ़ाना होता कल, तो कल हम लोग वेट कर रहे थे कि नोटिफिकेशन आ जाए डिपार्टमेंट से। अब नोटिफिकेशन नहीं आया करके ड्यू डेट एक्सटेंड नहीं हुआ, लेकिन अगर ड्यू डेट एक्सटेंड ही करना होता उनको, क्योंकि लॉ में उन्होंने लिखा है thirty first July is a due date, अब थर्टी फर्स्ट जुलाई का ड्यू डेट है, इसको एक्सटेंड करने का अगर वो बात कर रहे हैं तो नोटिफिकेशन लाना पड़ेगा, लॉ नहीं बदलना पड़ेगा, Income Tax Act नहीं बदलना चाहते हो, Income Tax Act बदल के थर्टी फर्स्ट जुलाई का थर्टी फर्स्ट अगस्त नहीं करना चाहते, खाली टेम्पररी बेसिस पे पंद्रह दिन का एक्सटेंशन, बीस दिन का एक्सटेंशन, एक महीने का एक्सटेंशन, ये नोटिफिकेशन के थ्रू आता है, which is as good as law only, but it is having temporary life. Notification permanent नहीं होते, उनकी एक लाइफ होती है, उस लाइफ के लिए भी वो काम आते हैं।
तो ये आगे आगे जाके अगर ये नोटिफिकेशन बहुत इंपॉर्टेंट होता है तो अगले साल के जो Amendments आते हैं, उसके अगले साल के जो इंपॉर्टेंट Amendments आते हैं उसमें इसको इंक्लूड किया जाता है। लेकिन सडन चेंजेस लाने के लिए हमको नोटिफिकेशन इशू करना पड़ता है। नोटिफिकेशन को भारत का राजपत्र हिंदी में बोलते हैं और official gazette of India English में बोलते हैं, तो वो वहाँ पे से इश्यू होता है। सर्कुलर और ट्रेड नोटिस से जो होती है वो डिपार्टमेंट के इंटरनल लोगों के लिए होती है। Notification public at a large issue किया जाता है। और क्योंकि सीबीडीटी के अंदर इनकम टैक्स ऑफिसर्स काम करते हैं, उनके लिए जो चीजें आती है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, ट्रेड नोटिसेस या सर्कुलर। सर्कुलर मतलब ये जो लोगों के लिए, इनकम टैक्स ऑफिसर्स के लिए कुछ चीजें बाइंडिंग होती है। जैसे एक चीज मैं आपको आगे जाके पढ़ाऊँगा कि किसी का अगर बर्थडे फर्स्ट अप्रैल पे है तो तुम लोग इसका केक कट कब काटोगे? किसी का बर्थडे अगर फर्स्ट अप्रैल पे है तो इसका केक आप कब कट करोगे? तो आप इसका केक कट करोगे थर्टी फर्स्ट मार्च के नाइट को, राइट? थर्टी फर्स्ट मार्च के नाइट को कट करोगे बारह बजे। तो वो बारह बजे वो सीनियर सिटीजन का एज अटेंड करता है। आपको पता है इंडिया में नॉर्मल लोगों के लिए टू पॉइंट फाइव लाख का बेसिक एग्जाम्पशन लिमिट है और सीनियर सिटीजन के लिए थ्री लाख का एग्जाम्पशन लिमिट है। अब बेचारे का बर्थडे फर्स्ट अप्रैल पे है, तो वो क्या पूछ रहा है कि मैं साठ साल का बुढ़ा कब हो गया? तो आप बोलोगे एक तारीख को हो गया, हम बोलेंगे थर्टी फर्स्ट मार्च के रात को बारह बजे हुआ, क्योंकि बारह बजे, बारह मतलब कौन सा घड़ी में आपके जीरो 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 जब बजता है तो वो बारह बजे का मोमेंट है, मतलब वो थर्टी फर्स्ट मार्च के लास्ट मोमेंट पे साठ साल का हुआ है, तो इस पूरे साल में हम उसको सीनियर सिटीजन मानेंगे और तीन लाख का बेनिफिट देंगे। अगर आप बोलोगे नहीं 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 वो फर्स्ट अप्रैल पे सीनियर सिटीजन हुआ है, लास्ट ईयर में ये सीनियर सिटीजन नहीं था, तो इनको लास्ट ईयर में आप थ्री लाख का बेनिफिट नहीं दोगे, खाली टू पॉइंट फाइव लाख का बेनिफिट दोगे। मतलब अलग-अलग ऑफिसर इसके ऊपर मारामारी करके अलग-अलग इंटरप्रिटेशन निकाल सकते थे। वो अलग इंटरप्रिटेशन ना निकले करके सर्कुलर इशू हुआ और गवर्नमेंट ने बोला जिनका भी बर्थ डेट फर्स्ट अप्रैल है उनको माना जाएगा कि वो लोग थर्टी फर्स्ट मार्च पे उन्होंने सीनियर सिटीजन का एज अटेंड किया हुआ है और उनको आप बेनिफिट दे दो, क्योंकि ऐसे भी ये बेनिफिशियल प्रोविजन है। अगर बेनिफिशियल प्रोविजन का हम बेनिफिट नहीं दे पाएँगे तो क्या मतलब है? तो सर मेरा अगर सेकेंड अप्रैल पे दादाजी का बर्थडे है तो उनको भी बेनिफिट मिलेगा क्या? उनको कैसे बेनिफिट मिलेगा? जो फर्स्ट अप्रैल के लोग हैं उन्हीं के लिए ये बेनिफिट लाया गया था। और मैं आपको बता दूँ इंडिया में अच्छा खासा पॉपुलेशन है जिसका बर्थडे या तो फर्स्ट जनवरी है या तो फर्स्ट अप्रैल है, क्योंकि ये जो पुराने लोग हैं ना उनके बर्थ के कोई रिकॉर्ड नहीं होते और वो लोग आसानी के लिए जो उनको सबसे आसान डेट लगती है उनके बर्थ के आजू बाजू में वो डेट रखते हैं। तो नाइन्टी परसेंट मतलब बहुत सारे बुढ़े लोगों का तो बर्थ डेट फर्स्ट जनवरी है, उन्होंने ऐसे रख दिया होता है, और कुछ लोगों का फर्स्ट अप्रैल है वो ऐसे ही रखा होता है, रिकॉर्ड्स के हिसाब से वैसा होता है, रियल नहीं होता। And that's the reason lot of senior citizens might be having first April as a birth year. तो हम उनको डिस्करेज नहीं करना चाहते, हम उनको इनकरेज करना चाहते हैं by giving the senior citizen benefits.
ऑलराइट, कभी-कभी लॉ में झगड़े होते ही हैं assessee versus income tax department के, और ये झगड़े कभी-कभी कोर्ट में पहुंच जाते हैं। अब आप डायरेक्टली कोर्ट में नहीं जा सकते, आप अपने झगड़ों को पहले इनकम टैक्स के ऑफिसर के पास ही लेके जाना होता है। वो पहला जो अपील होता है उसको हम बोलते हैं सीआईटी अपील। सीआईटी अपील मतलब पहले हमें कमिश्नर के पास जाके बात करनी होती है कि इनकम टैक्स वाले नालायक है सर, उन्होंने मेरे ऊपर टैक्स लगाया, पेनाल्टी लगाया, जबकि मैं लाइबल नहीं था। तो आपका जो क्राइंग है वो पहले सीआईटी अपील सुनता है। सीआईटी अपील का मैटर सुनने के बाद भी अगर आप सेटिस्फाइड नहीं हो, उनके रिलीफ से भी अगर आप सेटिस्फाइड नहीं हो, तो आपको सेकेंड लेवल का अपील करना होता है आईटीएटी पे। आईटीएटी क्या होता है? इनकम टैक्स अपीलेट ट्राइब्यूनल। ये एक ऐसा कोर्ट है जहां पे खाली इनकम टैक्स के मैटर चलते हैं, कंपनी लॉ के नहीं चलते, जीएसटी के नहीं चलते और क्रिमि-, क्रिमिनल मैटर्स तो बिल्कुल भी नहीं चलते हैं। खाली इनकम टैक्स के मैटर चलने के लिए गवर्नमेंट ने अलग-अलग सिटी में आईटीएटी बना के रखा होता है, ठीक है। आईटीएटी में भी सर अपना मैटर सॉल्व नहीं हुआ तो फिर आपको खाली अभी हाईकोर्ट ही बचा सकता है, आप हाईकोर्ट में ही अपनी केस लेके जा सकते हो। लेकिन हाईकोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में केस लेकर जाने के लिए वो केस इतनी स्ट्रांग होनी चाहिए कि वो आप लॉ को चैलेंज कर रहे हो। मतलब हम बोलते हैं it should be substantial question of law, it should be substantial question of law, not question of law, substantial question of law. मतलब ये क्वेश्चन ऑफ फैक्ट अगर होगा तो ये वहां तक जाएगा ही नहीं, ये क्वेश्चन ऑफ लॉ होगा तो ये ऊपर जाएगा। ये सारी बातें आपको फाइनल में आते आते पढ़नी पड़ेंगी। अभी तो मैंने खाली बता दिया कि आपको कहीं कहीं पे केस लॉ पढ़ना होता है। आप जिसको सादी भाषा में केस लॉ बोलते हो उसको हम लोग जुडिशियल प्रोनाउंसमेंट के नाम से जाना जाता है कि लेटेस्ट जुडिशियल प्रोनाउंसमेंट मतलब latest case law by high court, supreme court and कभी-कभी हमें आईटीएटी को भी फॉलो करना पड़ता है। तो these are all thing that you are suppose to study if you wanted to call yourself as an income tax expert. और ये पढ़ना उतना आसान नहीं है। आई होप आप लोगों को अब तक तो इतना तो रियलाइज हुआ रहेगा कि इनकम टैक्स उतना भी प्लेन एक्ट नहीं है। There are lot of possibilities combination जिसके थ्रू ये कॉम्प्लिकेटेड हुआ है। और ये कॉम्प्लिकेटेड करने वाले लोग भी हम ही हैं। अगर इंडिया में लोग अगर जेन्युइन टैक्स पेयर होते तो law would have been very simple, लेकिन इंडिया में चोर लोगों की कमी है नहीं, लोग हमेशा टैक्स पड़ती ही है टैक्स की चोरी करने के लिए। तो लोगों का इंटेंशन ही गलत है और इंटेंशन गलत होने की वजह से लॉ में बहुत सारे कंट्रोल पॉइंट डाले गए हैं। तो हर बार मैं आपको बताऊंगा कि देखो ऐसा ऐसा टैक्स इवेजन होता है और इस टैक्स इवेजन को कंट्रोल करने के लिए गवर्नमेंट ने एंटी टैक्स इवेजन लाया हुआ है, एंटी टैक्स इवेजन मैकेनिज्म लाया हुआ है। तो टैक्स इवेजन समझना पड़ेगा, एंटी टैक्स इवेजन मैकेनिज्म समझना पड़ेगा, आपको टैक्स अवॉइडेंस समझना पड़ेगा। और टैक्स अवॉइडेंस कंट्रोल करने के लिए गवर्नमेंट ने जो दो चीजें लाई है, एक होता है गार और दूसरा होता है सार। स्पेसिफिक एंटी अवॉइडेंस रूल पढ़ने पड़ेंगे और जनरल एंटी अवॉइडेंस रूल पढ़ने पड़ेंगे। तो ये जब हम सेक्शंस में जाएंगे तो मैं आपको बताऊंगा, देखो यहाँ पे लोग टैक्स को अवॉइड करते थे, लूप होल लॉ का यूज करते थे, और लूप होल भरने के लिए गवर्नमेंट ने ये सार लाया हुआ है, या जहां पे सार नहीं है वहां पे गार लगेगा। तो ये सारी बातें हमें धीरे-धीरे करनी है, but I am done with the theory part of income tax law for the time being.